नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल लॉ स्टडी 2020 में। दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और जो प्रश्न हैं उनको कमेंट में ज़रूर दीजिएगा, उनका उत्तर दिया जाएगा। आज मैं आपको बताऊंगा MSP क्या है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जिसको हम कहते हैं वो क्या है। दोस्तों, उसके विषय में जानेंगे। शुरू करते हैं समय को ना वेस्ट करते हुए। MSP क्या है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस सरकार द्वारा किसानों को उनकी उपज का सही मूल्य दिलाने के लिए जो मूल्य निर्धारित किया जाता है उसे न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP कहते हैं। दोस्तों, यह commission for agriculture cost and prices द्वारा तय की जाती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP कहते हैं इसको। न्यूनतम समर्थन मूल्य का मुख्य उद्देश्य किसानों को बिचौलियों के शोषण से बचाकर उनकी उपज का अच्छा मूल्य प्रदान करना है और सार्वजनिक वितरण प्रणाली के लिए अनाज की खरीद करना है। यदि किसी किसी फसल का ज़्यादा उत्पादन हो जाने से और बाज़ार में उसकी अधिकता होने के कारण उसकी कीमत कम हो जाती है तो ऐसे में सरकारी एजेंसियां किसानों की अधिकांश फसल को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीद लेती हैं, जिससे किसान नुकसान से बच जाता है। दोस्तों, हम ये जान लेते हैं कि MSP पहली बार कब लागू हुई थी, कब और कैसे लागू हुई थी। 1950 और 1960 में किसान अपनी फसलों की बर्बादी को लेकर बहुत परेशान थे। ज़्यादा पैदावारी होने पर उनको मुनासिब कीमत नहीं मिल पाती थी, लागत भी नहीं निकल पाती थी, जिसके बाद किसानों के आंदोलन शुरू कर दिया। किसानों ने आंदोलन शुरू कर दिया। 1964 में एल के झा के नेतृत्व में एक समिति गठित की गई। इस समिति की सिफारिश के आधार पर 1965 में इस पर मुहर लगाई गई और उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ जो कि 1966 1967 में पहली बार गेहूं और धान का MSP तय किया गया था। दोस्तों दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि सभी तक इस तरह की जानकारी पहुंच सके।